क्या आपने कभी इस बात पर ध्यान दिया है कि सभी व्यक्तियों की हथेलियों का रंग अलगलग होता है। शायद आप में से कई लोगों ने इस बात को नोटिस भी किया हो। यूं तो हस्त रेखा जोतिश के अंतरगत हाथों की लकीरों से व्यक्ति के कल, आज और कल से जोड़ीरों धेरों जानकारियां हासिल की जा सकती है। लेकिन क्या आपको ये बात मालूम है कि इस विद्या के अनुसार हथेली की अलगलग रंगत व्यक्ति की परसनलिटी और किस्मत के बारे में काफी कुछ बता सकती है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे हाथ की हथेली का रंग इनसान के बारे में क्या कहता है। तो आईए जानते हैं। दूसरे नंबर पर बात करते हैं जिनकी हथेली सफेद रंकी है। अगर आपकी हथेली सफेद है तो आप ठंडे मिजाज के व्यक्ति हैं। और आपकी हथेली ये दर्शाती है कि आप अंतरमुखी हैं जो दूसरों से खुल कर बात नहीं करते हैं। आप जल्दी दूसरों नीले रंकी है तो इस बात की संभावना है कि आप दिल से जोड़ी किसी बीमारी की ग्रफ्त में है आपके व्यक्तित्व की बात करें तो इस तरह है कि व्यक्ति मंद नीरस और तनावपूर्ण व्यक्ति होते हैं सेहत की बात करें तो आपके शरीर में रक्त का प्रभाव सही धंग से नहीं हो पा रहा है और सीने की समस्या और श्वास संबंधी परेशानी से प्रवावित हो सकते हैं। आगे बात करते हैं जिनकी हथेली पीली रंगत लिये हुए होती है। अगर आपकी हथेलियों की रंगत में पीला पन है तो आप एक ऐसी वेक्ती हैं जो काफी दुखी रहते हैं। और कई बार निराशा से भर जाते हैं। आप अपने आसपास की हर चीज में गलतियां ढूरते हैं। सेहत के मामले में इस बात की संभावना है कि आप लिवर से जोड़ी परेशानी से प्रभावित हैं। से वेक्ती हैं जिसके पास धेर सारी ओर्जा है। आपकी ओर्जा का प्रभाव इतना तेज है कि वो आपके आसपास की लोगों को आपकी मौजदिगी से ही सकारात्मक अनुभव होता है। लेकिन वहीं दूसी तरफ आप अपना धेर बहुत जल्दी खो देते हैं और आपको बहुत जल्दी घुसा आ जाता है। सेहत की बात करें तो आपको ठकान की समस्य रहती है। इसका सीधा कारण आपके मस्तेश्क में रक्त का अतरिक्त प्रभाव है।